Hey guys, welcome to my channel, it's me Shruti Mishra. So guys, आज का रिव्यू होने वाला है काफ़ी रिक्वेस्टेड प्रोडक्ट के बारे में। एंड गाइस, एक न्यूली लॉन्च प्रोडक्ट है, मुझे बहुत रिक्वेस्ट आ रही थी इस प्रोडक्ट के बारे में। ये है हमारा plum का Mandarin and vitamin C serum, glow boost serum है, फ्रेगनेंस फ्री है। गाइज ये plum का न्यूली लॉन्च प्रोडक्ट है, ये विटामिन सी Serum है, साथ में मैनेजेरियन है जो कि ग्लो को बूस्ट करने में मदद करता है, जो कि ये क्लेम करता है। अगर आप जाना चाहते हो इस प्रोडक्ट की पूरी डिटेल तो वीडियो के एंड तक बने रह सकते हैं, रह सकते हैं। वीडियो पसंद है तो उसे लाइक एंड शेयर ज़रूर कर सकते हैं। कोई क्वेश्चन कोई क्वेरी आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो रेड बटन को प्रेस करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बगल में लगा हुआ है बेल बटन उसको भी प्रेस कर दीजिएगा। सो गाइस चलिए स्टार्ट करते हैं।
ये है हमारा
मेरा plum का Mandarin and vitamin C 15% serum glow boost, fragrance free है। नेट वॉल्यूम 20 ml की ये पैकेजिंग आती है, मतलब कि ये इसका सबसे स्मॉलेस्ट साइज़ है जो कि 20 ml में अवेलेबल है और इसका प्राइस है फाइव फिफ्टी रुपीज़। शेल्फ लाइफ मिलती है थ्री ईयर्स की, तीन साल तक आप इसको यूज़ कर सकते हैं। ये मैंने नायका से परचेज़ किया तो मुझे फोर हंड्रेड रुपीज़ का ये पड़ गया था नायका सेल में। बाकी ये अमेजोन में भी अवेलेबल है, plum के ऐप या वेबसाइट जो भी है उसमें भी आपको मिल जाएगा। बाकी लोकल स्टोर्स में नहीं अवेलेबल है। अगर बात करें पैकेजिंग के बारे में तो गाइस ये आता है इस तरीके के कार्डबोर्ड बॉक्स में। बॉक्स में प्रोडक्ट की पूरी डिटेल अच्छे से मेंशन की गई है और अंदर आपको मिल जाएगा इस तरीके की ग्लास जार और साइड में आपको इसके एक पैम्पलेट मिल जाएगा जो कि एक छोटा सा कंपार्टमेंट किया गया है, उसके अंदर आपको ये पैम्पलेट मिल जाएगा। जो बॉटल है वो कांच की है और एप्लीकेटर कुछ इस तरीके का है, Serum में आता है।
देख सकते हैं जैसे नॉर्मल
बात करें फ्रेगनेंस और कंसिस्टेंसी की तो गाइज़ ये थोड़ा सा लाइट वेट मैं कहूँगी। देखिए आप कितना ये रनी है, तो बहुत थिक वाला तो ये Serum नहीं है, लाइट वेट है और ईजिली एब्जॉर्ब हो जाता है, मतलब कि बहुत टाइम नहीं लगाता एब्जॉर्ब होने में। फ्रेगनेंस कोई भी नहीं है क्योंकि ये फ्रेगनेंस फ्री फार्मूला है, मतलब कि इससे कोई भी फ्रेगनेंस नहीं आ रही है।
है।
बात करें इसके इंग्रेडिएंट के बारे में तो गाइज इसमें एक्वा है, इथाइल एस्कॉर्बिक एसिड है, प्रोपेडिनॉल प्रोपेनिडियोल है, बिटेन आइसो आइसोडिसाइल है एंड इसमें सोडियम साइट्रेट है, साइट्रिक एसिड है, साइट्रस रेटिकुलेंटा है, मैंडरिन पील एक्सट्रैक्ट है एंड गाइस इसमें ककादू plum डाला गया है, रोज़ डेमसेना डाला गया है। तो गाइस इसमें कुछ हर्बल इंग्रेडिएंट्स हैं, कुछ केमिकल है। ये ये प्योर हर्बल इंग्रेडिएंट से बना हुआ प्रोडक्ट नहीं है। बाकी इंग्रेडिएंट का स्नैप स्क्रीन में दे दूंगी, आप पॉज करके चेक कर सकते हैं। इसमें कोई सिंथेटिक फ्रेगनेंस नहीं है और essential oil added to the formulation, मतलब कि इसमें एसेंशियल ऑयल डाले गए हैं। बाकी plum से नो टू पैराबेन, इसमें कोई पैराबेन नहीं है, पेथिटेट्स नहीं है, सोडियम लॉरियल सल्फेट नहीं है जो कि एस एल एस कहा जाता है, इसमें डी ई ए नहीं है, पैबा है एंड एनिमल डिराइव्ड इंग्रेडिएंट्स नहीं है। तो ये इसकी खास बातें हैं। बाकी अब मैं रीड करती हूँ कि क्लेम क्या करता है। तो ये कहता है स्पॉट्स को रिमूव करने में मदद करेंगे, साधु plum डाला गया है। बाकी इसमें बहुत ही स्टेबल फॉर्मूला डाला गया है विटामिन सी का, जो कि स्किन को क्लियर करने में मदद करेगी। बाकी इसमें कहा गया है plum speak Kakadu plum aka the super food for down under is the richest form of source of vitamin C up to 75 times of the orange. मतलब कि ककादू plum डाला गया है जो कि विटामिन सी रिच होता है और इसमें कहते हैं इसको धूप में ना रखें, इसको ड्राई प्लेस में रखें क्योंकि विटामिन सी है वो अपनी एफिशिएंसी लूज़ कर देता है। यूज़ करने का तरीका तो लिखा है कि आप अपने फेस को अच्छे से क्लीन कर लो, उसके बाद इसके फ्यू ड्रॉप्स आप ले सकते हैं अपने हैंड में, उसके बाद इसको अप्लाई कर सकते हैं डैप डैप करके। उसके बाद आप मॉइस्चराइज़र यूज़ कर सकते हैं अगर आप चाहें। आप ये कोई भी Serum यूज़ करें तो आप डबल कोटिंग ना करें, मतलब कि एक Serum ये भी यूज़ कर लिया, दूसरा वो भी यूज़ कर लिया, इससे स्किन में कोई साइड इफेक्ट हो सकता है। अगर आप ये Serum यूज़ कर रहे हो या कोई एक Serum यूज़ कर रहे हो तो वही यूज़ करो, बहुत ज़्यादा आपको कोटिंग करने की ज़रूरत नहीं है, इससे पिंपल और एक्ने की प्रॉब्लम हो जाती है। चाहो तो पाँच मिनट बाद मॉइस्चराइज़र लगा सकते हो इनकेस अगर आपकी बहुत ज़्यादा ड्राई स्किन होती है तो। अदरवाइज़ ऑयली स्किन वालों के लिए ये प्रोडक्ट खुद में एफिशिएंट है कि ये फेस के मॉइस्चराइजर मॉइस्चराइजेशन लेवल को मेंटेन रखे। ये थी इस प्रोडक्ट की पूरी डिटेल। अगर बात करें इसके रिजल्ट के बारे में, गाइज फर्स्ट ऑफ ऑल ये बहुत ज़्यादा मतलब वाटर बेस्ड फॉर्मूला नहीं है, थोड़ा सा इसमें मॉइस्चराइजेशन लेवल है जो कि स्किन को अगर आप ज़्यादा इसको यूज़ कर लोगे तो स्किन थोड़ी सी ओवर ऑयली आपको फील होगी। अगर आपकी ऑयली स्किन है आपको इसका जो अमाउंट थोड़ा कम लेना होगा ताकि आपकी स्किन ओवर ऑयली ना हो। मैंने इसको तीन से चार दिन यूज़ किया है, मुझे पिंपल एक्ने की प्रॉब्लम नहीं हुई है कोई भी इसको यूज़ करने के बाद। बाकी इंस्टेंट इसने कोई एज सच रिजल्ट नहीं दिया कि डार्क स्पॉट्स को रिमूव कर दिया, स्किन को क्लियर कर दिया, लेकिन गाइज ये ग्लो बूस्ट करता है, मतलब कि फेस पे आप अप्लाई करोगे तो आपको एक ग्लोइंग इफेक्ट फील होगा अपने फेस पे। मुझे इसको अप्लाई करने पे मेरे फेस थोड़ा सा ग्लोई लगा, इसमें कोई फ्रेगनेंस नहीं है जो कि इसका बहुत ही प्लस पॉइंट है। कोई भी इसमें खट्टी या इस तरीके की स्मेल नहीं आ रही है, बिल्कुल फ्रेगनेंस फ्री फॉर्मूला है। ऑयली स्किन वालों को मैं नहीं रिकमेंड करूँगी, मैं स्पेशली रिकमेंड करूँगी ड्राई स्किन वालों को, जिनकी स्किन में कोई भी शाइन और चमक नहीं है तो वो डेफिनेटली इस प्रोडक्ट को ट्राई कर सकते हैं। वो एक ग्लो देगा, चमक देगा, रौनक बढ़ाएगा फेस की। ऑयली स्किन के लिए और भी डिफरेंट प्रोडक्ट्स आते हैं plum में, आप उनमें से कोई Serum सर्च कर सकते हैं अपनी स्किन के अकॉर्डिंग। मेरे अकॉर्डिंग ये स्पेशली वर्क करेगा ड्राई स्किन के लिए। तो गाइस ये था मेरा honest review plum mandarin and vitamin C 15 plus serum glow boost. अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा है, पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करिए। कोई क्वेश्चन कोई क्वेरी कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। सो गाइस चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।